हेलो दोस्तों, I am your host सी वगेल सर, आज मैं आपको, आप लोगों को काजल तीज के दिन याने 1 सितंबर 2019 की सुबह, 8 बजे के लगबग घटी एक बहुती आशर जनक घटना के बारे में जानकारी दूँगा, आज तारिक 14 सेप्टेमबर है, और आप लोगों को बड़ा ही आश होगा, उस घटना को मैं इन 14 दिनों तक विसलेशन करता रहा हूँ, चली ज़्यादा समयना लेते हुए, आप लोगों को भी सावधान अलर्ट आगा किये देता हूँ कि कैसी भी विशम परिस्थिती आए, अपने अंदर पेसेंस रखिए, हिम्मत से काम लीजिए, अपने विलपावर का सहरा लीजिए और विवेकपुर्ण परिस्थितियों से दोदो हाथ कीजिए, एक खतरनाक सा दिखने वाला अगोरी मेरे घर के आंगन के गेट पे खड़े होकर बड़े जोर जोर से आवाज लगा रहा था, मेरी माता जी जो साइड में, बाड़ी में खड़ लिया, लगबग घर के हर सजस का ध्यान उस पे हो गया, रात का जो भी बचा हुआ था उसे एक प्लास्टिक जिल्ली में भर कर चला में उस अगोरी को देने, मैंने ध्यान से देखा वो कोई खतरनाक अपराधी जैसा दिखाई दे रहा था, गेरोए रंगी एक लुंगी ज ज्यादा चड़ा कर पहना था, बाकी खुला बदन, लाल सुर्क आखे, गोल गोल टाइप की बाहर निकले हुई टाइप की, एक काले कंबल को रस्टी से चारो तरप से बांध कर, कंदे पर और एक लंबी पट्टी वाला, सामान रखने वाला जोला, वो भी कंदे में लटक रखा था, चेहरा चौकोर, ओट और चेहरा धोब से जुलसा हुआ, तगड़ा सरीर, सामान ने उचाई लगबख, पांच फूट तीन इंच, रंग हिन दाड़ी मुझे, मैंने उन्हें जिल्ली में खाने पीने का सामान दिया, वा बड़ी जोड से भड़क गया, और करने लगा, कहने लगा, मैं अगोरियों का माराज हूँ, क्या, मैं ये खाऊंगा क्या, आएं, मैंने अपने आजुबाजु देखा, पड़ोसों के घर के तरफ, मगर कोई भी दिखाई नहीं दिया, मैंने सोचा, रात का बचा कुछा दे रहा हूं करके, इसलिए अगोरिय कैसा बोल रहा है, मैं घर में पुछा, अभी जो नास्ता बनाए थे उस में से, दे दो, मुझे घर के लोगने बता है, किसी ने सबजी रोटी खालिया, किसी ने चाय रोटी खालिया, सिर्प टाजी रोटिया बची हों, माता जी ने बोली, अचार के साथ दे दो, मैं उसकी स्मार्टनेस, उसका ड्रामा और उसकी ओर कांपिनेस देखकर अब धीरे धीरे मेरा पिसेंस भी खतम होने लगा मैं बोला आप आगे कालूनी में दूसरों के घरों से मांग लो अब जो हमारे आप हमारे पास में बचा है वही तो देंगे ना फटाक से लो और आगे बढ़ो, समय खराब मत करो, मुझे काम पे जाना है तो वो दूनों हाथों को हवा में उठाकर मेरे तरफ बड़ी-बड़ी आके दिखाकर कुछ पढ़ने लगा इतने में मेरे बच्चे लोग आने लगे, तो मैंने उन्हें ना आने के इसारा किया क्योंकि क्या है, जवान बच्चे कहिए सवगोरी को दो-चार थपड मार ना दे मैंने अब सोचा ये सवगोरी की क्लास लेना चाहिए मैं अगोरी से बोला, अरे आपको हमने बुलाय थे क्या, आएं, चुर जाओ यहां से मैंने घर के तरब देखा और बच्चों का आवाज दिया, अरे बेटा टामी की जंजिर खोल दे और मेरे पास भेश तो, अब इस अगोरी का चेरा देखने लायक था मैं बोला, टामी सब खाता है, इस सारा भर कर दो, अब यह घबरा के भागने लगा, मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ, बोलकर पिछे से मैंने आवाज दिया, द्वारा कभी आने की हिम्मत मत करना, अब यह पुलिस में कंडेंट देते हैं और आपको बता दूँ सन 91 में हमारे प्यारे डॉगी टामी की डेट हो गई थी मगर वो आज भी हमारी हेल्प करता है टामी से पहले मोती था मोती की डेट के बाद मैंने टामी को खरिद के लाया था कभी पुरसत से अलग से इन दोनों के उपर वीडियो बनाऊंगा आप लाइक करना सब्क्राइब करना, कमेंट करना हजार लाइक तो कर देना आप तो इस्क्रीन में लाइक की बटन लगा दिया हूँ, इस्क्रीन में देखना राइट साइड में कोने में है की नहीं और भी बड़िया बड़िया वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, आप अपने विचार रख सकते बना भई, आप कैसी लगी, क्या लगी है, गटना, और आज के जमाने को देखते हुए, सावधान रहना चाहिए, ज़्यादा धर्म भीरू बनने की जर्वत नहीं है, धर्मिक रहो विच से काम लो, है की नहीं, अब मैंने जो हेडिंग भी दिया है, कि धार में खोना अच्छी बात है, मगर धर्म भीरू होना बुरी बात है, ज़रूर से सब्क्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना, एक हजार लाइक तो बनता है भाई, थैंक्यो बेरी मच पर वाचिं in this video.